गाइज अभी कुछ टाइम पहले मैंने दो वीडियो पब्लिश किया था अन दी एपीडीवेशन स्मार्ट प्रिपीड मीटर एंड उन दोनों वीडियो में अब्जरवेशन्स, रेड फ्लैग्स, जेनरल क्वेरी को कवर करने का मैंने कोशिश किया था लेकिन जो कमेंट्स रिसीव हुआ मुझे उन दोनों वीडियो में उसको एनलाइज करने के बाद आई हैव दिस फिलिंग कि शायद वीवर्स को जो है कॉंटेंट सही तरीके से समझ में नहीं आया तो सबसे पहले अगर हम यह पूस्पेट से प्रिपेड माइग्रेशन की बात करें तो कस्टमर्स वैर नॉटिफाइड इन एडवांस त्रू लेटर रिगार्डिंग चेंजिंग ऑलेक्रिसिटी मिटर क्योंकि अगर आप न्यूस पेपर में पब्लिश करते हो अगर आप लोकल न्यूस में अगर दिखाते हो तो वह उतना इफेक्टिव नहीं है बिकॉस अव दा सिंपल रिजन की लाइक नॉट एवरीबडी फॉलोज दा न्यूस ओने टीवी अगर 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 को बताना चाहता है तो वह जो है कस्टमर को बार बार जो है अलग अलग तो एंशियोर कि लाइक मैक्सिमम कवरेज हो अगर मैं अगर मैं अपना जो है इस पे अपना फीड़बैक दू आपको तो लाइक मुझे बिल्कुल भी पता नहीं था कि यह पोस्पेड से प्रीपेड वाला जो मीटर है यह कुछ इन्स्टॉल होने वाला है ओनली दे जब क कोई चेंज करने के लिए घर पे आया तभी मेरे को पता चला कि हां मीटर चेंज हो रहा है अब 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 तक अपने कस्टमर्स को जो है जो पूस्पेड वाले जो कस्टमर्स थे उनको घर पे बिल भेजा करते थे तो दे कूड़ एफ सेंटे लेटर वो लेटर इंगल हो सकता था वे चीज दानना था कि आया बंव घर गरे मेंगलय और उसमें यह में आ दर्व sis को दो आसकता था ही दा काइज को स्टेट को क्या बेनिफिट है यह क्या यह क्या इस पार्ट ऑफ एनी गवर्मेंट स्कीम है न तो यह सारा कुछ जो है लोगों को डीटेल्स में बताया जाना था लेकिन यह तो नोटिफाई नियुआ लाइक जैसे मैं आपको कहा कि मुझे तभी पता चला जब मेरे घर पे इ लोग आये तो आपका प्राइविट प्रॉपर्टी है तो लोगों के प्राइविट प्रॉपर्टी पे लोग घुज गये जाकर के मीटर हटा के अपना मीटर लगा रहे ठीक है आप यह कर रहे हो इस फाइन लेकिन कम से कम यार कस्टमर को इन एडवांस बताओ तो सही कि ऐ इसौस लोग आने वाले हैं करके यह काम आपके प्रेमाइस में करने वाले क्योंकि private प्रेमाइस इस में कोई भी random private individual अगर गोसरा है तो कहीं ना कहीं वह जो प्रेमाइस है उसका safety and security जहए वह komповेंस होता है जहपर्टाइस होता है अघर हम इसको मार्केट में दूसरा समय सा जाता है कि so and so engineer आपके घर पे आने वाला है यह इनका नाम है यह इनका फोन नमर है तो मतलब अग्रीम जो नोटिफिकेशन है जो एडवांस नोटिफिकेशन है वो दिया जाता है ताकि लोगों को पता रहे कि हाँ मेरे घर पे कोई आने वाला है इस काम के लिए इसका नाम है यह इसका फोन नमर है लेकिन यहां पे तो यार मीटर का बक्सा लेके लोग आ गए गुज गए मीटर कोई भी चेंज कर रहा है तो ऐसे एक प्राइवेट प्रेमाइस का जो सेफ्टी एं सेक्यूरिटी है वो इंपेक्ट होता है पहले से बता के करो तो सही है इसके अलावा दूरिंग इस्टोलेशन प्रोसेस अफ द निव एक्रिशिटी मीटर कंसुमर वस नॉट इंफर्म्ट अबाओ पॉसिबिलिटी ऑफ बिंग प्लान अब जब मेरे प्रेमाइस में इलेक्रिसिटी मीटर चेंज हो रहा था तो जो बंदा चेंज कर रहा था उसको मैं इस तरीके से उसने मुझे बताया तो आइगेस यही स्कृप्ट उसने जो हर जगा लोगों को सुनाया होगा क्यूंकि जिस तरीके से उसने मुझे बताया तो आइगेस शायद यही चीज़ उसको किसी ने सिखाया होगा कि यह कोई पूछे तो यही कहना क्योंकि यह बताना चाहिए था कि यह जो मीटर लग रहा है आगे चलके आपका यह जो है यह प्रिपेड प्लैन में कनवर्ट हो जाएगा तब तक जो है मुझे पता नहीं था कि यह जो प्र लोगत इडिवर के तरफ से उनको फॉर्स फूली जो है पूछ से प्रिपेड बिलिंग प्लैन में कन्वर्ट कर दिया गया एगा अगर हम एलंक्रिसिटी को यूटिलीटी-स सर्विस में काउंट करते है तो यूटिलीटी टीलिटी सर्विस में अगर हम टेलिफोन और ब्ल चीज में जो फानर चाइब्स के अगा को में से कंसे कंसे कम आपको सी तो । जो गए है तो इस टाइब से मतलब थौभ दिया गया अब मन्यख आपको यूर कर्वाइबल लग को अपन आपको अभी नहीर कर दिया गया है आप आपको लेना है नहीं लेना यह आप जानों आपका काम जाने अगर APTCL ने इसको revenue को ध्यान में रखते हुए अगर किया होगा कि revenue recovery इससे बहतर होगा prepaid करने से क्योंकि postpaid में क्या होता है कि हमेशा एक challenge होता है कि यार लोग use कर लेंगे फिर bill pay नहीं करेंगे तो revenue रिकवर नहीं होगा तो यह जो है यह argument maintainable नहीं है because the simple reason कि अगर किसी ने electricity का bill पे नहीं किया तो उसका electricity connection तो वह ऐसी disconnect हो जाएगा है ना and currently state में APTCL के लाबा और कोई vendor तो है नहीं कि जो electricity बेचता हो कि यार आपने APTCL का bill default कर दिया और मान के चलो Tata power है अदानी power है वहां से जाकर के अपने electricity ले लिया तो आपका घर चल रहा है electricity तो basic necessity of life है तो बिना electricity का कोई नहीं रह सकता है ना तो अगर किसी ने bill default किया है कुछ time बाद वो pay कर देगा उसका कोई financial मजबूरी रहता होगा है ना तो revenue के revenue को ध्यान में रखते होगे revenue recovery को ध्यान में रखते होगे अगर पोस्ट पेट से प्रिपेट किया गया तो वह argument and sustainable भी नहीं है जिसमें कुछ लोग electricity का जो यह prepaid meter है उसमें कुछ tempering करके चोरी कर रहे थे तो लाइक यह सब चीज तो है तो अगर revenue recovery को ध्यान में रखते होगे अगर यह forcefully पोस्ट पेट से प्रिपेट किया गया तो यह argument maintainable नहीं है यह customer centric तो एप्रोच बिल्कुल भी नहीं है इसके अलावा जब electricity का connection लिया गया था या जब भी अब connection लेते हो पोस्ट पेड में तब आप meter के गेस्ट में security deposit रखते हो पांच जार चार जार कुछ भी तो जब आपका पोस्ट से प्रिपेड हो गया तो वह जो security deposit का पैसा एडजस्ट होने के बाद जो आपके पास बचा है वो पैसा कहां है वो मैं मैंने माई विजली आप में मैंने ट्राइ किया मुझे वो कहीं पर नहीं दिखा एंड IPDCL का जो dashboard है website पे जाकर करके जो mobile number OTP से login करना पड़ता है मैंने वहाँ पर भी search किया तो वहाँ पर मुझे वो balance कहीं भी दिखा नहीं एक message में आया था कि व अगर आपको पता है कि वो जो security deposit का पैसा है वो मैं कहां पर देख सकता हूं कहां पर मैं trace कर सकता हूं तो comment में मुझे यह चीज़ जरूर बता है क्योंकि मैं बहुत परेशान हूं like I am very much stressed कि like मेरे मेरे पैसे थे हजारों में पैसे थे security deposit का जो like अब मैं trace नहीं कर सकता कहां पर है वो है ना इसके अलावा अगर हम impact की बात करें due to the sudden disconnection of electricity the consumer faced issues as electricity is an essential service अब समझ सकते हो कि like all of a sudden postpaid से prepared हो गया ठीक है उसके बाद लोग तयार भी नहीं थे and electricity suddenly disconnect होने लग गया तो इससे जो है अगर कोई घर पे को student है जो exam के लिए prepare कर रहा है let's assume कि आज शाम को light चला ग नहीं आए घर के करता धरता पापा ही है and बच्चे को अगले दिन exam के लिए जाना है तो आप समाझ सकते हो what is the impact electricity नहीं all of a sudden परेशान है पढ़ाई नहीं हो पा रही है revision नहीं हो पा रहा है similarly अगर घर पे कोई you know medical condition बहुत serious है और घर पे critical care में है life support system type का कोई equipment medical equipment चल रहा है जो electricity से चलता है और वहाँ पर अगर all of a sudden electricity चला जाता है तो वहाँ पर भी जो है impact पहुंचता है तो यह तो these are just two examples impact तो कुछ भी हो सकता है it is up to you तो यह sudden electricity disconnection के कारण आपको क्या impact हुआ वह आप comment section में you know post कीजेगा तो इस आप से कम से कम जो है पता चलेगा कि यार what type of issues are people facing इसके लाबा APTCL as a company अगर यह चीज एंटिसिपेट करता है यह चीज अगर expect करता है कि all of a sudden उसके जो customers है वह इतना रातो रात टेक से भी बन जाएंगे कि वह अपना electricity को जो है smartphone में एक application के थ्रू जो है manage करेंगे रातो रात लोगों का literacy rate हाई हो जाएगा रातो रातो लोग सारा कुछ achieve नहीं कर लेगा कि smartphone app से जो है अपना electricity manage करें and everything इस चीज में time लगेगा and अगर आप directly यह चीज अगर लोगों के अपर थोप दोगे कि यार हमने तो prepared कर दिया अभी आपको जो है रातो रातो रात कुद को upgrade करना पड़ेगा आप जानो आपका काम जाने अगर इस company है तो ठीक है चलो like they are profit driven, they are not ethics driven तो वो लोग कुछ इधर उदर का करते है तो ठीक है acceptable है लेकिन अगर कोई government company है अगर उसका काम करने का तरीका अगर वो customer centric नहीं है तो like it is very disappointing तो यहाँ पे APDCL को 0 points out of 10 इसके अलावा जो impact में जो सब से serious point है वो यह है कि there are thousands of consumers who live paycheck to paycheck and whose entire monthly earning goes in goes towards paying of survival and with near zero savings तो like बहुत से ऐसे लोग है APDCL के customers है आम जनता है जो लोग 10-12,000 रुपे महिने का कमाते है और उनका family है तो वो लोग जो है paycheck to paycheck जीते है मतलब salary मिला salary का जो पैसा है उसे बच्चे का school का fees, घर का खर्चा, office आने जाने का खर्चा, खाने पीना, rent इन सारी चीजों में चला जाता है तो उसके बाद हात में जो है इन सारा इस सारा खर्चा करने के बाद कोई भी पैसा नहीं बचता है लेकिन सम्हाव सर्वाइफ कर रहे एक अच्छे दिन की उमीद में जो है लोगों को वोट दे रहे हैं everything तो है maximum people ऐसे condition में जीते हैं and let's assume कि कि किसी household का जो electricity budget है वो 500 रुपे का है तो उसको पता है कि मैं काम करूँगा एक महीना मुझे salary मिलेगा तो उस salary में से 500 रुपे electricity का भी लाएगा मैं वो चीज भर दूँगा लेकिन जब उसको post paid से prepaid में आप convert कर दोगे तो considering the fact कि वो paycheck to paycheck रहता है उसको महीने के खर्चे के बाद हाथ में कोई पैस उसके savings बचता नहीं है तो अब उस आदमी के लिए upfront 500 रुपे मैंनेज करके electricity में recharge करना जो है तो बहुत difficult हो जाएगा and अगर electricity वो रिचार्ज नहीं कर पाएगा तो he would lose access from electricity है ना तो यह तो like it is something like अगर मैं आपको एक example से समझाओ कि आप गर्मी के दिन में मेरे पास आए मे से कहते हो कि यह रिगलास पानी देना तो मैं एक मटके में जो है फ्रीज का ठंडा पानी डाल दू डालके वह मटका मैं आपको ना दू और वह मटका मैं 60-80 feet उपर लटका दू और मैं आपके हाथ में एक डंडा दी दू पत्थर दू और मैं बोलो यह डंडा है यह पत्थ कोंट्रोवर्शियल बिलिंग प्रोसेस के बारे में बात करें तो यह मेरा उब्जर्वेशन है कि अंटिल 21 मर्च 2023 कस्टमर के पास ऐसा कोई उपाई नहीं था इन दी माई विजली अप एंड जो कंजूमर डेशबूर्ट है जिसमें कस्टमर यह देख पाए कि वह उनका ड एक अपडेट जारी किया अपने माई बिजली अपका एंड अराउंड 6 अप्रेल 2023 मैंने अब्जर्व किया कि एपीडी अलने कंजूम्शन एंड बैलेंस का जो डेटा है वह एवेलेबल करवाया है माई बिजली अप में इन दी फॉर्म आफ वेरी कॉंप्लेक स्टैस्टि आफिस में काम करने वाले लोग भी है APDCL का कस्टमर एक किसान भी है तो अगर कोई किसान है तो वो कैसे Maths and Statistics रात और रात सीखेगा ता कि वो इस डेटा को देख पाए पड़ पाए अगर टेबल फॉर्मेट में होता तो आसान होता है ना जैसे बैंकर स्टेट्मेंट आता आप एक छोटी स्क्रीन में देखोगे तो इसके रीडेबिलिटी जो है वो बहुत ही डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि एक महिने का डेटा देखने जाओगे तो मतलब इतना वो मतलब टाइटली पैक्ट होता है तो उसे तो मतलब रीड ही नहीं कर सकते आप बहुत डिफिक जैसे आपने पांच सब्सक्राइब लिफिकल्स रहेगा तो इसके बाद पिर पटिकूलर्स रहेगा फिर क्रेडिट इंड अवाउंट होगा उसके बाद फिर आपका रनिंग बैलन्स होगा जैसे फर एगजम्पल ग्रेडिट 5000 उसके बाद डेविट 1000 रिमेंग बैलन्स 4000 तो इस तरी के से टेबल फॉर्मेट में आता है एंड बिंग अ प्रोफेशनल सॉफ्ट्वर एंजिनियर एंड डेटा साइंटेस्ट मैं इतना जानता हूं कि जब भी कोई बच्चा बैकेंड प्रोग्रामिंग लैंगवेज सीखता है तो इस वेरी बेसिक तिंग जो से कैसे करोगे लाइव सर्च कैसे होता है तो यह सारा चीज जो है वेकर प्रोग्रामिंग सीखने के लिए बच्चा जाता है ना बेकेंडár प्रोग्रामिंग धेंड लेंगवेज में उसको यह चीज़ सिखाया जाता है चोटा सा कम नहीं हो पाए तो यह यह लाएट युदि अधिवादी खरीटे टाइम, फल खरीटे टाइम, मिठाई के दुकान में, चिकन खरीटे टाइम, मच्छी खरीटे टाइम, तो मैंने मार्केट में लोगों को इसके बारे में डिसकस करते हुए भी सुना तो like when I went and joint the conversation, जिसमें लोग ये अचानक से postpaid से prepaid billing system में, बात कर रह और कुछ लोगों ने मेरे मेरे शकल पर बोल दिया कि भाई आप क्या बात कर रहे हो आप यह हमें पता है यह middle class को scam करने का तरीका है और कुछ नहीं, और कोई दूसरा option ही नहीं, electricity तो यूज करना ही है तब यह अपना मनमानी चला रहा यह PDCL, अब जितना पैसा मांगेगा वो तो recharge करना ही पड़ेगा, पैसा पहले उनको दो, वो आपना हिसाब से वहाँ से पैसा काट ले, यह चीज लोगों ने, they testified on my face, और अगर मैं अपना opinion बताओ तो यार मैंने भी देखा है, पोस्पेड से प्रिपेड होने के बाद जो पैसा जो deduction है, जो electricity का बिल है, वो कही बढ़ा है, and consumer have testified that यह जो पोस्पेड प्रिपेड बिलिंग सिस्टम है, इसमें लोगों ने जो है, increase in the electricity charge, लोगों ने यह चीज अप्जर्व किया है, with no change in the consumption and usage pattern, क्योंकि लोगों ने कहा कि अगर मेरे गर पे दो फैन and you know, चार लाइट अगर मैं यूज कर रहा था इसके लाब अगर मैं प्राइम अफेसियन रेड फ्लैक्स की बाहत करो, तो for a prolonged period, APTCL did not furnish consumption data to the prepaid customer, which has raised suspicion on the credibility of the prepaid billing system, and when the matter was highlighted, जब वीडियो अगरा जारी हो गया, जब लोग स्वाल कर थे कि किस रेट से यह पैसा काटा जा रहा है, अभी 500 रुपे रिचार्च किया, अगल कोई app को update किया, बहुत ही complex statistical representation of data available करवा दिया, and इस चीज़ को देखने के बाद ना कहीं यह मतलब एक feeling आता है, कि यार like APTCL ने इसको जो किया है, it is just for the purpose किया है, to protect itself from judicial inquiry, कही कोई PIL वगरा फाइल ना हो जाए, कि यार भाही हमें तो पता ही नहीं चल रहा है, कि हमारा पैस किसी आप से कट रहा है and everything, there is suspicion, जो यह billing process है, प्रिपेट में वो opaque है, वो transparent नहीं है, तो उस चीज़ से बचने के लिए कहीं कुछ data निकाल के जो है, लोगों के सामने रख दिया, कि भाही यह data है, अब तुमें जैसा देखना है, देख लो, हमारा कामता data देना हमने दे दिय तो इस टाइप का है and इससे जो है, बहुत suspicion भी raise होता है, जो इसका credibility है, प्रिपेट बिलिंग सिस्टेम का उस पे भी सवाल उटता है, प्लस एक सवाल तो यह भी है कि APDCL का जो software system है, जो IOT infrastructure है, क्या वो audited and certified है by any independent competent firm, ठीक है, to nullify the chances of cyber forgery, cyber forgery का मत्तब है, computer data manipulation such as backdate में जा entry का data जो है, उसको change कर देना, उसको modify करना, क्योंकि let's say कि आपने हर दिन अपना electricity consumption देखा है, लेकिन आज जो है, कोई 3 दिन पहले का job का consumption है, वो अगर 4 रुपे है, उसको जाकर के कोई 20 रुपे कर दे, तो क्या APDCL के system में यह चीज़ किया जा सकता है, is it audited and certified के ऐसा नहीं नहीं हो सकता, जो data एक बर server में hit हो गया, वो चीज़ एडिट नहीं हो सकता, उसका code जो है, क्या वो audited है, उसका database का जो architecture है, क्या वो audited है, उसका data center है, क्या वो, you know, security and इन सारी चीज़ों के लिए, is it audited and certified, तो यह सारा कुछ भी जो है, इस पे भी कोई information है नहीं, ताकि trust inspire हो है, तो like, कुछ भी बिल आ जाएगा, कुछ भी यह लोग डिटक कर लेंगे, you know, data भी जो है, इतना proper तरीके से दिखाते नहीं है, तो like, prima facie and red flags तो उठता है इस पे, इसके अलावा, APTCL ने जो है, consumers को को कोई calibration certificate नहीं दिया है, to prove the accuracy and credibility of the meters, अब जो meter, जो है, let's assume कि APTCL का the software system and IoT infrastructure, वो बहुत सही है, उसमें कोई छेड़ चार नहीं है, ठीक है, लेकिन जो equipment आपके घर पे लगा हुआ है, यह जो meter है, वो तो उसका calibration certificate है, वो तो हमारे पास नहीं है, मतलब, अगर आपको मिला है, तो आप मुझे बताना जरा, कि like, उसमें लिखा हो कि हाँ, यह meter ज मतलब, खामी नहीं है, and everything, calibration certificate होता है, कोई भी measuring instrument का, अब electricity meter जो है, वो electricity measure करने का measuring instrument है, तो उसका calibration certificate होगा, तो वो calibration certificate तो दिया नहीं है, कि यह चीज़ पता रहे कि हाँ, इसका accuracy क्या है, कितना credible है, तो हो सकता है कि APDCL का software and IoT infrastructure जो है, वो सही है, लेकिन जो meter है, उसमें कुछ गड़बर है, यह तो हम बोल नहीं सकते, and information भी इस पे clearly लोगों के पास available नहीं है, मैं as a consumer मेरे पास है नहीं, अगर आपके पास है, तो comment section में बताईए आप, तो इसलिए यह प्राइम अफेसी and red flags तो इस पे उठेंगे, credibility पे सवाल उठेगा, तो अब मैं आपको अपना opinion बताता हूं, as a common man, like, जो middle class category से भी लॉग करता हो, तो like, मैं भी जो है, अच्छे दिन का इंतजार कर रहा हूं, आज 9 साल हो गए, अच्छे दिन, अच्छे दिन सिर्फ सुनता हूं, अच्छे दिन देखने को नहीं मिल रहा है, अच्छे दिन के नाम पे यह post paid से prepaid यह सब मेरे भी है, like, है न, तो मैं भी जो है, यह जो post paid से prepaid वाला जो process है, इसमें मैं भी नाखुष हूं, मैं भी upset हूं, मैं भी dissatisfied हूं इस से, and यह जो prepaid billing process है, इसमें मैं नाखुष हूं, क्योंकि यह पर ऐसे बहुत से areas है, जिसमें suspicion raise होता है, and जो trust को तो बिलकुल inspire नहीं करत है न, तो this was all about the facts, the prima facie, the interview of people, and लोग क्या कहरे इसके बारे में, the controversial billing process, what is the impact for the sudden post paid से prepaid वाला plan, and यह जो post paid से prepaid migration हूआ, तो इसके बारे में, this is a detailed video, and again, like, यह जो वीडियो है, इसमें मैं ने जो है, जो है, इसमें मैं ने जो है, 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 इसमें मैं ने बताया है, आपको, ठीक है, मैं कोई, पार्टी पूर्टी से कोई भी, जो है, like, influence नहीं हूँ, आप सब की तरह, मैं भी एक आम आदमी हूँ, and जब भी मैं अपना वोट कास्ट करता हूँ, किसी भी पार्टी को, तो मैं इस चीज़ का उमीद करता हूँ, कि आने वाले पांच साल में, जो है, वो कुछ अच्छा करेंगे, जिससे मेरा ग्रोथ होगा, मेरे सोसाइटी का ग्रोथ होगा, स्टेट का ग्रोथ होगा, कंट्री का ग्रोथ होगा, है ना, तो उसी चीज़ को उमीद में, मैं जो है, वोट देता हूँ, अपना, and everything, लेकिन, कभी न कभी जो है, ऐसा कुछ, चीज हो जाता है, कि जिस पे जो है, पॉब्लिक परिशान हो जाते है, जैसे यह जो पॉस्पेट से प्रिपेड वाला है, जिसमें अननेसेसरी इतना ज्यादा लोड आ गया है, जो मिल्ल क्लास लोगों पे, and everything, हर कोई परिशान है, हर कोई बारे में बोल रहा है, and like मैं भी इससे impacted हूँ, मैं भी नाखुष हूँ इससे, तो उसी चीज को cover करने के लिए जो है, यह वीडियो है, जो observations है, जो red flags है, जो general queries है, उसको मैंने explain किया है, तो अभी आप अपना जो judgment है, अपना जो understanding है, उसके अगोर्टिंग, जो भी आपका feedback है, on this video, comment section में, जरूर डालिए, किसी को hurt करने का, किसी को defame करने का, मेरा कोई motive नहीं था, लेकिन, हाँ, अगर कुछ भी चीज ऐसा होता है, कि जिससे, you know, एक large segment, को, एक large segment of people and society को, जो है, किसी चीज से अगर impact पहुशता है, तो उस पे, बात करना, उस पे, सवाल उठना जो है, वो जाएस है, and this is the video, and yeah, आपके जो feedback है, please post it in the comment section, I would love to know, आप क्या सूचते हो इसके बारे में, and again, video अगर अच्छा लगा, please give it a like, अगर आप चैनल पे नए हो, तो subscribe, and yeah, that will be all for this video, I'll see you in the next one, so तब तके लिए, stay safe, take care, bye-bye.